जैहिंद जो जो सिविल सर्वेंट्स सिलेक्ट किये जाते हैं यूपिये से सिविल सर्विसेज एक्जाम के थ्रू तो वो कौन-कौन से हैं एक तो IES दूसरा IPS तीसरा डानिक्स उसके डानिक्स जो IES IPS हम बात कर रहे हैं यहाँ पर उनका काडर कौन सा होगा अग्मूट काडर अब आप में से कुछ बच्चों को इसके बारे में नहीं पता होगा चाहे आप UPSC की त्यारी कर रहे हो या करने की सोच रहे हो अग्मूट काडर कौन सा होता है देखो जैसे आपने सुनाओगा हर्याना काडर, पंजाब काडर, राजयस्थान काडर तो वो एक स्टेट से परटेनी काडर है मतलब एक कोई IES IPS ऑफिसर को वो काडर मिल गया तो वो अपने पूरे करियर के दोरान उसी स्टेट में सर्फ करेगा ऐसे ही एक काडर होता है अग्मूट काडर इसमें A stands for अरुनाचल परदेश, G से गोवा, M से मिजोरम और UT से जो आपकी सारी की सारी UT हैं वो जो अग्मूट काडर के ओफिसर्स होते हैं उनकी ये सारी की सारी UT प्लस अरुनाचल परदेश, गोवा और मिजोरम में कहीं भी पोस्टिंग हो सकती है मतलब इनके बीच उनका ट्रांसफर होता रहता है और जो डानिक्स, डानिक्स की बात करें ये होती है ग्रूप B सर्विस जैसे IAS, IPS और जो बाकी की लाइट सर्विस हैं वो हैं ग्रूप A सर्विस, ये होती हैं ग्रूप B सर्विस अब अगर हम इन दोनों सर्विस के ओफिसर्स की पोस्टिंग की जगा की बात करें तो इनकी पोस्टिंग कहां कहां हो सकती है D से डेली, A N से अंडेमा निकवार, उसके आलक्षदीप, दादरा ये नागर हवाली, दमने डियू इनी सब भी जगां पर इन ओफिसर्स की पोस्टिंग हो सकती है अब ये कौन डिसाइड करता है कि जो एगमोट काडर का कोई IIS IPS ओफिसर है या डानिक्स, डानिप्स का कोई ओफिसर है तो उसकी पोस्टिंग डेली में होगी या जो बाकी के मैंने आपको स्टेशन्स बताया है वहाँ होगी ये डिसाइड करती है Ministry of Home Affairs जो सेंटर की Ministry of Home Affairs है वो काडर कंट्रोलिंग अथॉरिटी है इन चारों सर्विसीज के लिए तो आपके दिमार में एक चीज आएगी लाइक हर्याना के अंदर कोई IAS IPS आफिसर की पोस्टिंग हुई है उसको एक काडर अलॉट हो गया तो उसके बाद हर्याना की गवर्मेंट डिसाइड करती है कि कब किस IAS आफिसर को कौन सा डिपार्टमेंट देना कब उसका ट्रांसफर करना है तो आपके माइड में एक चीज आ सकती है ठीक है डेली के अंदर भी एक गवर्मेंट है तो जब कोई IAS आफिसर डेली गवर्मेंट के अंदर काम कर रहा है तो उसकी ट्रांसफर भी डेली गवर्मेंट कंट्रोल करेगी और सही में ये टसल बाजी चलती रहती है आप नियूज में अगर देखोगे तो इस चीज को लेके बहुत जादा टसल बाजी है और ये जो जजमेंट है वो इसी चीज से रिलेटिड है कि ultimate authority है किसके पास ये पूरा का पूरवा जो मुद्दा है उसको समझने के लिए आपको जो डेली की legislative assembly है थोड़ा सा उसके past में जाना पड़ेगा देखो अगर हम year 1952 की बात करें तो उस साल में पहली बाद डेली legislative assembly constitute हुई और चौधरी भरम परकाश पहले chief minister थे डेली के बट 1956 के अंदर state reorganization act आया जिसके बाद डेली को एक यूटी बना दिया गया और direct administration कहां आ गई प्रेजिडेंट आफ इंडिया के अंडर और subsequently जो डेली legislative assembly थी और जो council of ministers थे उनको abolish कर दिया गया उसके बाद year 1966 की अगर हम बात करें तो उस साल डेली administration act आया जिसकी वज़ा से डेली के अंदर एक डेली metropolitan council बनाया गया जिसके अंदर कुछ elected और nominated members थे जिनको head करता है एक lieutenant governor बट ये जो पूरी की पूरी body थी along with lieutenant governor इसका role सिर्फ एक advisory role था कि central government को सिर्फ एक आप advise कर सकते हो central government भी नहीं मैं कहूंगा कि president of India को आप सिर्फ advise कर सकते हो कि कैसे चलाना है बट वो चीज आप ये नहीं कह सकते कि binding है उसके बाद क्या था कि डेली के अंदर एक statehood की demand बढ़ती चलीगी कि डेली को एक पूर्ण राज्ये का दरजा मिले उस वज़ा से एक committee बनाएगी ये आपके लिए बड़ी important चीज है एक committee बनाएगी year 1987 के अंदर कौन सी committee थी? S. Balakrishna committee इस committee की recommendation के उपर हमारे Indian constitution के अंदर important है 69th amendment की गई तो 1991 के अंदर 69th amendment act पास हुआ और उसकी वज़ा से डेली को एक UT कहते हुए एक special दरजा दिया गया वो special जो दरजा दिया गया है वो हमारे Indian constitution में कहां specified है? Article 239 AA के अंदर So इसी article की वज़ा से जो डेली का आप official नाम देखते हो NCTD National Capital Territory of Delhi वो निकल कर आया क्योंकि इसी article के अंदर mentioned है डेली के लिए specifically ये नाम So आप देख सकते हो कि इस amendment के बाद डेली को full statehood तो नहीं मिला But among the UT's एक special दरजा दिया गया क्योंकि special provisions रखे गए थे और उन्ही provisions के अंदर कुछ ऐसे provisions हैं जिसकी वज़ा से आप center और जो डेली की government है उसके बीच में tussle देखते हो वही हम आगे discuss करेंगे So that आपको clarity हो सके उसके लिए हमें अपने Indian constitution का जो part 8 है उसको refer करना होगा Part 8 pertains to UT यह आपको पता होना चाहिए अब part 8 के अंदर सबसे पहले article कौन सा है 239 जो कि in general union territory से pertaining है इसमें लिखा हुआ है कि जो union territory की administration है वो directly कौन देखेगा President of India और वो अपने बहाफ पर एक administrator appoint करेंगे जो कि वहां की administration देखेगा और आगे President of India को directly report करेगा अब जो article 239 AA जो अभी हमने पिछे discuss किया है Delhi से pertaining special provisions वो add किया गया amendment के साथ अब उसके आगे हम section 3 की बात कर रहे है article 239 AA के section 3 की अब 3 के अंदर पहले है sub part A अब इसमें क्या लिखा हुआ है इसमें लिखा हुआ है देखो जैसे एक state list होती है आपको पता होगा state list, concurrent list, union list state list में वो वो चीजें होती है जिनके उपर कोई state कानून बना सकती है उसके उपर center कानून नहीं बना सकता है उस state से pertaining concurrent list वो होती है जिसके उपर center भी कानून बना सकता है state भी कानून बना सकती है कुछ ऐसी चीजे है और union list में ऐसी ऐसी चीजे है तो यहां लिखा हुआ है कि जो Delhi की government है, मलब Delhi की legislative assembly है, वो किस चीज पर कानून बना सकती है? जो state list और concurrent list में सारे के सारे मुद्दे दे रखे हैं, उन पर बना सकती है, just like other states. बट एक exception दे रखे है कि जो state list के अंदर entry number 1, 2 और 18 है, उसके उपर कानून नहीं बना सकती. 1, 2 और 18 कौन सी है? 1 है public order, 2 है police, 18 है land. तो इन तीन मुद्दों के उपर ये कानून नहीं बना सकते. तो ये इनके jurisdiction से बहार चला जाता है. तो ये कहां चला जाएगा directly किस के jurisdiction में? President of India के jurisdiction में. मतलब आप एक कह सकते हो कि एक तरह से union government के पास ये directly चीज़े चली गई. उसके बाद एक चीज़ और important है यहां पर. ये चीज़ भी mention की गई है कि अगर यहां की legislative assembly किसी एक मुद्देवे कानून बनाती है. उसके बाद parliament भी उस मुद्देवे कानून बना सकता है. ये निया कि state legislative assembly ने एक particular issue के लेके कानून बनाया तो उसके parliament उसको छेड़ नी सकता. Parliament भी बना सकता है. और finally जो parliament का होगा वो valid होगा. ये चीज़ भी clearly यहां पर mentioned है. उसके बाद जो article 239AA अभी हमने discuss किया है. जो इसका अगर हम section 4 की बात करें. तो section 4 के अंदर important चीज़ क्य है. इसमें लिखा हुआ है कि एक chief minister होगा जो कि head करेगा council of ministers को. जैसे कि आप center में देखते हो. PM head कर रहा है. Council of ministers को state के अंदर देखते हो. ऐसे ही यहां लिखा हुआ है. Delhi के लिए भी एक CM होगा जो कि head करेगा council of minister को. वो aid और advise करेगा lieutenant governor को. कि आपको किस तरह से काम करना है. और यह सारे के सारे उन सब मुद्दों पे उनको advice कर सकते हैं. एक्सेप्ट दोज मुद्दे जिनके लिए LG के पास, lieutenant governor के पास कोई discretionary power है. उसके अलावा अगर मालो इन्होंने कुछ advice दिया और LG उस advice के साथ सहमत नहीं है. मतलब एक difference of opinion है. तो ऐसे case के अंदर LG उस matter को president को refer कर सकते हैं. और जब तक उन्होंने refer किया हुए president को और उनको लगता है meanwhile उस मुद्दे के उपर action लेना बहुत जरूरी है. तो वो अपने हिसाब से जैसे उनको ठीग लगे situation के हिसाब से action भी ले सकते हैं. अब आप देख सकते हो कि अगर central government दूसरी party की है और आप Delhi के अंद सो आप clearly observe कर सकते हो कि कुछ ऐसे provisions हैं इस article के अंदर जिसकी वज़ा से अगर जो chief minister है और LG है उनके बीच में equation अगर सही नहीं है तो ऐसे case में काफी जादा tussle बाजी हो सकती है. So अब हम आते हैं जो present issue है. IS officers की posting transfer को लेके वो कहां से शुरू हुआ? वो शुरू हुआ year 2015 से. Year 2015 के अंदर ministry of home affair ने एक notification जारी की जिसमें उन्होंने ये बोल दिया कि अब से LG का पूरा का पूरा control होगा services के उपर. अब ये services क्या है? जैसे की अब हमने पीछे देखा था कि यहां पर लिखा वा था कि जो entry number 1, 2 और 18 है state list की. इसके अलावा बाकी सब पर law बनाया जा सकता है. Delhi government की तरफ से इन पर नहीं बनाया जा सकता. ऐसे ही एक entry number होती है 41 state list के अंदर जहां पर आ जाती है आपकी public services. जैसे state public service commission भी होता है तो वो भी उसी के अंडर आता है. तो यह उससे pertaining है. तो एक notification जारी होगी कि आप कह सकते हो जो state list के अंदर 41 number की entry है उस पे भी ministry of home affairs ने कहा दिया कि LG का ही control होगा. अब जब इस पे बोल दिया LG का control होगा तो अब आप देख सकते हो कि जो IAS officers हैं, आपके Danics के officers हैं, जो भी officers क transfer posting होनी है, basically administrative machinery की जो भी transfer posting होनी है within Delhi, वो directly LG को depute कर दी गई. अब इसके खिलाफ जो Delhi की government है, वो Delhi High Court गई और year 2017 के अंदर Delhi government ने इस notification को valid करा दे दिया. उन्होंने ये बोल दिया LG is not bound by the aid and advice of the council of ministers in every matter. उन्होंने Delhi government के against judgment दे दी. अब Delhi High Court के इस fans लेके against appeal की गई honorable Supreme Court of India में. Supreme Court के अंदर year 2019 के अंदर एक two judge bench ने split verdict दी. Split verdict का क्या मतलब हुआ? कि एक judge ने favor में दिया, दूसरे judge ने उसके opposite अपनी verdict दी. तो ऐसे case में आप ये नहीं कह सकते कि bench की एक unanimous verdict थी. तो ऐसे case में जो आपका case होता है, वो refer कर दिया ज So that यहाँ पे अगर मालो तीनों का opinion एक नहीं भी होगा, तो two is to one के अंदर कोई एक judgment निकल के आएगी. तो three judges की bench को ये case refer किया गया, तो last year 2022 के अंदर three judges की bench ने ये पाया कि ये जो case है basically interpretation of constitution है. मतलब अगर कोई ऐसा case हो जिसमें court को ये लगे, bench को ये लगे कि इसके अंदर हम constitution का कोई एक article या कोई एक आप कह सकते हो part उसको interpret करने की बात है. तो ऐसे case के अंदर article 145.3 के under case refer कर दिया जाता है constitution bench को जिसका composition at least five judges का होगा. ये article कहता है कि जब भी कोई case ऐसा हो जहां पर interpretation of constitution की बात हो तो जो bench होगा वो at least five judges का होगा. तो ये refer कर दिया गया constitution bench को. और अब जो latest news आप देख रहे हो, ये 12th में की यहां पर आप news देख रहे हो, Delhi unique among utilities, Supreme Court gives state government total control over services in national capital territory. अब ये जो verdict आई है, ये constitution bench की तरफ से आई है. मतलब five judges की bench की तरफ से आई है. एक बार फटा-फट देख लेते हैं कि इस bench की तरफ से कहा क्या गया है. ये important है इसमें से कुछ points आपके लिए. एक तो इन्होंने बोला कि union and NCTD share a unique federal relationship. मतलब आप ये नहीं कह सकते हो, कि इनका जो relationship है, वो just like बाकी UT's की तरह है. अगर ये एक state नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है, कि आप इसको ये मान लोगे कि ये पूरा का पूरा एक union का part है. उसके अलावा उन्होंने बोला है, जो principles of democracy और federalism होते हैं, वो हमारे constitution के essential features हैं, और हमारे constitution का एक basic structure बनाते हैं. Delhi government has legislative and executive power over services. Services जो मुद्दा हम discuss कर रहे हैं, यहां बोला गया है कि उससे pertaining जो legislative power है, मनलब कोई भी कानून बनाना उससे related, या जो कानून बनाया गया है, उसको execute करवाना, मनलब executive power, वो Delhi government के पास ही रहेगी. उसके लावा इन्होंने यह भी बोला है कि जो IES है या जो बाकी की joint counter services है, like DANICS, तो यह services चाहिए होती हैं, किसी भी government को, policies को implement करने के लिए, या अपना vision फुल्फिल करने के लिए. So, यह जरूरी है कि यह services Delhi government के पास ही रहें. उसके लावा इन्होंने यह भी बोला है कि democratic form of government के अंदर जो real power of administration है, वो रहनी चाहिए elected arm of the state के पास. मतलब जो लोग चुनकर आये हुए हैं, elected लोग हैं, उनके पास इनका control रहना चाहिए. और क्या important चीज है? अब यहाँ पर Supreme Court ने triple chain of collective responsibility एक बहुत ही important term यूज की है. अब यह आपके prelims exam के लिए और means exam के लिए बहुत important है, क्योंकि यह अब news में आया है, तो पूछा जा सकता है prelims के अंदर question की इसका क्या मतलब है, या means के अंदर आपके question के अंदर directly, indirectly यह पूछी जा सकती है term. देखो collective responsibility आपने सुनी होगी with regard to council of ministers की, council of ministers जो हैं, वो collectively responsible होते हैं legislative assembly को. triple chain of collective responsibility का मतलब है, कि जो administration के officers है, they are collectively responsible to the council of ministers, और council of ministers are collectively responsible to state legislative assembly, और state legislative assembly is collectively responsible to the electorate. मतलब जो लोगों ने votes डाली है, जिन लोगों ने votes डाली है, state legislative assembly, उनको collectively responsible है, तो इसी लिए triple chain बोली गई है. तो court ने कहा है, यह जो triple chain of collective responsibility का concept है, यह dilute हो जाएगा, अगर जो officers हैं, वो directly council of ministers को responsible नहीं होंगे. उसके अलाबा उनने यह भी बोला है कि, जब council of ministers का कोई control ही नहीं रहेगा, government का कोई control ही नहीं रहेगा, posting transfers के उपर, या report लेने के regarding administrative officers से. तो ऐसे में administrative officers को कोई डरी नहीं होगा कि हमारे कोई काम करने ना करने का कोई harsh result तो होने नहीं वाला है, तो यह चीज़ काफी ज़्यादा negatively impact कर सकती है. Lastly, year 2018 के अंदर भी Constitution Bench of Supreme Court ने एक similar फैंसला सुनाया था, एक दूसरे case के अंदर, जिसमें again यही कहा गया था, कि जो state और concurrent list के जो भी entries हैं, उनसे pertaining कानून Delhi legislative assembly बना सकती है, except those entries जो की article 239 AA-3B के अंदर, जैसा कि हमने mention किया था, पहले entry number 1, 2 and 18, land, public order और police, यह तीनों से related कानून नहीं बना सकती है, और आपको यह भी ध्यान देना होगा, जो अभी हमने judgment discuss की है, इसमें भी Honorable Supreme Court of India ने clearly बोला है, कि जो हमारी यह judgment है, यह तीन entries को as an exception लेती है, मतलब इन तीन entries से related जो services है, like आपकी IPS और जो आपकी Danips है, यह जो services है, यह आपके public order या police से related होगी, तो इन से related जो services है, उस पे Delhi Government का control नहीं रहेगा, land से related services पे Delhi Government का control नहीं रहेगा, So friends, I hope अब आपको समझ में आ गया है, कि इस judgment का क्या relevance है, in reference to Indian administrative services and Danik service, आज के session का content आपके prelims और mains point of view से बहुत important है, So important points को आपको अच्छे से समझ के note down कर लेना है, और जैसा कि मैंने last session में बताया था, बहुत जल्द इस channel पे काफी बड़ी announcement आने वाली है, So stay tuned to the channel for that, So दोस्तों जल्द मिलेंगे एक और नए और important session के साथ, Till then keep grinding yourself and stay fit and healthy, जैहिंद!